Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number ये एक सौ अस्सी ये टेस्ट सीरीज UPPSC PCS के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। इन सभी टेस्ट की आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके, और Playlist टेस्ट सीरीज की बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर एक सौ अस्सी तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो पहला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा डीप ड्राफ्ट बंदरगाह कहाँ बनाया जाएगा? केरल, महाराष्ट्र, गुजरात या गोवा? यह है बधावन पोर्ट। इसका नाम क्या है? बधावन पोर्ट, और यह है महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो बधावन बंदरगाह भारत के पालघर जिले में बधावन में, तो बधावन पोर्ट याद रखिएगा। देखिए, भारत सरकार ने महाराष्ट्र के पालघर जिले के दहानू तालिका में स्थित तालुका में स्थित बधावन में एक नए प्रमुख बंदरगाह के निर्माण को मंजूरी दे दी है। और इस परियोजना को जो मंजूरी दी है वो 19 जून 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा दी गई है। और बधावन बंदरगाह की कुल लागत कितनी है? छिहत्तर हज़ार दो सौ बीस करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। भारत सरकार द्वारा देश में फॉरेंसिक विज्ञान के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए कौन सी केंद्रीय योजना शुरू की गई है? भारत फॉरेंसिक निगम, राष्ट्रीय फॉरेंसिक निगम, राष्ट्रीय फॉरेंसिक अवसंरचना संवर्धन योजना। भारत सरकार द्वारा देश में फॉरेंसिक विज्ञान के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए जो केंद्रीय योजना शुरू की गई है उसका नाम है राष्ट्रीय फॉरेंसिक अवसंरचना संवर्धन योजना। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो राष्ट्रीय फॉरेंसिक अवसंरचना संवर्धन योजना केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा लागू की जाएगी और राष्ट्रीय फॉरेंसिक अवसंरचना संवर्धन योजना में तीन घटक होंगे। कौन कौन से? पहला है देश में राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय के परिसरों का निर्माण करना, देश भर में केंद्रीय फॉरेंसिक विज्ञान प्रयोगशालाओं की स्थापना करना और राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय के दिल्ली परिसर के मौजूदा बुनियादी ढांचे को मजबूत करना। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। वर्ष 2023-24 में भारतीय सी फूड निर्यात के लिए कौन सा देश सबसे बड़ा बाजार था? यानी भारत ने सबसे ज़्यादा जो सी फूड है वो किस देश में निर्यात किया है, और उसमें भी सबसे ज़्यादा निर्यात किया है झींगे को, जमे हुए झींगे को। तो सबसे ज़्यादा भारत ने ये जो झींगा भेजा है ये भेजा है संयुक्त राज्य अमेरिका में, उसके बाद चीन में भेजा है दूसरे स्थान पर, तीसरा है जापान और चौथा है वियतनाम। तो संयुक्त राज्य अमेरिका का नाम याद रखिएगा, ए है इसका, बी है इसका आंसर। देखिए, वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में भारतीय सी फूड निर्यात के लिए सबसे बड़ा बाजार जो रहा वो संयुक्त राज्य अमेरिका रहा, यानी यूएस। उसके बाद दूसरे स्थान पर चीन रहा, तीसरे स्थान पर जापान रहा, चौथा रहा वियतनाम। शुरू का याद रखिएगा, दूसरा याद रखिएगा। और तेईस चौबीस में भारत से निर्यात किए गए सी फूड का जो कुल मूल्य है वो कितना रहा? साठ हज़ार पाँच सौ तेईस दशमलव आठ नौ करोड़ रुपए।
अगर इसको अमेरिकी डॉलर में देखें तो सात दशमलव तीन आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर। और दो हज़ार तेईस चौबीस में भारत से निर्यात होने वाले सी फ़ूड में जो सबसे बड़ी वस्तु थी वो कौन सी थी? जमे हुए झींगे। ठीक है, जमे हुए झींगे मूल्य के आधार पर कुल निर्यात में इनका योगदान छियासठ दशमलव एक दो प्रतिशत। और अगर प्रश्न पूछ ले समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है, तो केरल के कोच्चि में है। प्रश्नवाचक चिन्ह क्यों आ गए? ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वर्ष 2023 वर्ष 2024-25 कृषि विपणन सत्र के लिए धान सामान्य ग्रेड के लिए धान के लिए भारत सरकार द्वारा घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या है? वर्ष 2024-25 के लिए धान के लिए एमएसपी क्या है बताइए? तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल, चौबीस सौ रुपये प्रति क्विंटल, पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल या छब्बीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस कृषि विपणन सत्र के लिए धान सामान्य ग्रेड के लिए भारत सरकार द्वारा घोषित जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है धान के लिए वो है तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल। और धान जो कि खरीफ की फसल है, और भी खरीफ की फसलें हैं, मक्का है, बाजरा है, ज्वार है, मूंगफली है, लेकिन प्रश्न पूछा जाएगा धान से ही, तो धान का याद रखिएगा तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल। ठीक है, मेन जो है उसी से प्रश्न बनता है एग्जाम में, बाकी बहुत ही ज़्यादा टफ कर देगा एग्जामिनर तो मैच वैच करने के लिए पूछ लेगा धान, मक्का, मूंगफली, फिर उसको मिलान कर दीजिए। तो धान का याद रखिएगा तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल। देखिए, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय आर्थिक मामलों की केंद्रीय मंत्रिमंडल समिति ने 19 जून 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई बैठक में विपणन सत्र तेईस चौबीस के लिए खरीफ फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य को मंजूरी दे दी और भारत सरकार को अनिवार्य फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की सिफारिश की अगर बात करें तो कौन करता है? केंद्रीय कृषि मंत्रालय के अंतर्गत कृषि लागत और मूल्य आयोग। ये अलग से इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। बाकी भारत में फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है कब शुरू किया गया था अगर पूछ ले तो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। फिल्मों में उनके योगदान के लिए किस भारतीय को Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित किया गया है? संजय लीला भंसाली, विनोद गनात्रा, अमिताभ बच्चन, जैकी श्रॉफ। तो इस फोटो को देख के डी हटा दीजिए और सी हटा दीजिए, और संजय लीला भंसाली भी नहीं है ये, इनका नाम है Vinod Ganatra. Option number A है इसका आंसर।
देखिए, प्रख्यात बाल फ़िल्म निर्माता हैं ये विनोद गनात्रा। फ़िल्मों में उनके योगदान के लिए उनको दक्षिण अफ्रीका के प्रतिष्ठित Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित किया गया है। अगर प्रश्न ऐसे पूछ ले, विनोद गनात्रा जो हाल ही में समाचारों में थे या खबरों में थे, किस पेशे से संबंधित हैं? तो वह एक प्रसिद्ध फ़िल्म निर्माता और वृत्त चित्र, न्यूज़ रील और बच्चों की फ़िल्मों के संपादक हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। जून 2024 में यूक्रेन में शांति पर, ठीक है, यूक्रेन में शांति बनी रहे, इस पर एक शिखर सम्मेलन हुआ है अभी हाल ही में। ये कहाँ आयोजित हुआ है? कहाँ आयोजित हुआ है? और इस पर भारत ने हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया। भारत के साथ कुछ और देश हैं, उन्होंने भी हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया है। तो जून 2024 में यूक्रेन में शांति बनी रहे, उस पर एक शिखर सम्मेलन हुआ। और ये नई दिल्ली भारत में नहीं हुआ है, स्विट्ज़रलैंड में ये हुआ है। लेकिन स्विट्ज़रलैंड में भी कहाँ हुआ है? स्विट्ज़रलैंड के जिनेवा में नहीं हुआ, ये हुआ है स्विट्ज़रलैंड के वर्गेन स्टॉक में। तो ये है इसका आंसर। जून 2024 में यूक्रेन में शांति पर शिखर सम्मेलन स्विट्ज़रलैंड के वर्गेन स्टॉक में आयोजित किया गया। यूक्रेन में शांति पर शिखर सम्मेलन की मेजबानी किसने की? स्विट्ज़रलैंड ने की। और भारत ने जो है इस पर हस्ताक्षर नहीं किया इस पत्र पर। यूक्रेन में शांति शिखर सम्मेलन के बाद जारी अंतिम विज्ञप्ति पर भारत ने हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया। भारत के साथ अन्य देशों ने भी हस्ताक्षर नहीं किए, जैसे कि सऊदी अरब ने नहीं किया, दक्षिण अफ्रीका ने नहीं किया, थाईलैंड ने नहीं किया, इंडोनेशिया ने नहीं किया, मैक्सिको ने भी नहीं किया और संयुक्त अरब अमीरात ने भी नहीं किया। क्या कहना था भारत का? देखिए, भारत ने कहा कि अगर शांति समाधान दोनों पक्षों को स्वीकार हो तो क्षेत्र में स्थायी शांति हो सकती है। ठीक है, दोनों पक्षों को स्वीकार्य हो तभी क्षेत्र में स्थायी शांति हो सकती है। भारत का रुख यह था कि रूस की भागीदारी के बिना क्षेत्र में कोई शांति नहीं हो सकती और विज्ञप्ति जो थी वो रूस के दृष्टिकोण को ध्यान में रखे बिना जारी की गई थी, इसलिए भारत ने विज्ञप्ति पर हस्ताक्षर करने से इनकार कर दिया। भारत ने विज्ञप्ति पर हस्ताक्षर करने से इनकार क्यों किया? क्योंकि भारत का रूस के साथ है घनिष्ठ रक्षा संबंध और रणनीतिक संबंध। रूस जो है भारतीय सशस्त्र बलों को हथियार का मुख्य आपूर्तिकर्ता है। ठीक है, मेन कारण यही था। बाकी एक प्रश्न को याद रखिएगा, रूस यूक्रेन युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? तो 2022 में हुआ था ये, 24 फरवरी 2022 को। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर सात है, लगातार तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश की अपनी पहली आधिकारिक यात्रा पर गए वो?
एक दिन के लिए गए थे, इटली गए थे। डी है इसका आंसर। क्या था इटली में? जी सेवन का वार्षिक शिखर सम्मेलन था। तो लगातार तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ लेने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी पहली आधिकारिक विदेश यात्रा की इटली की। और इटली में संपन्न जी सेवन शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रधानमंत्री ने हिस्सा लिया। 2025 का जी सेवन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? कनाडा में आयोजित किया गया किया जाएगा। इस बार 24 का कहाँ आयोजित किया गया जहाँ मोदी गए? इटली। ठीक है, जॉर्जिया मेलोनी ने उनको आमंत्रित किया था। अब जी सेवन की बात हो रही है तो जी सेवन से रिलेटेड अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश जी सेवन का सदस्य देश नहीं है पूछ रहा है। दो हज़ार चौबीस जी सेवन इटली, ठीक है, इटालिया। तो इसमें पुतिन की फोटो दिख रही है कहीं? एक दो तीन चार पाँच छः सात, पुतिन नहीं है इसमें, तो रूस नहीं है इसमें, कनाडा है इसमें, जर्मनी है इसमें, इसके अतिरिक्त जापान है इसमें, यूनाइटेड किंगडम है इसमें, संयुक्त राज्य अमेरिका है इसमें, रूस नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और जापान एकमात्र एशियाई देश है जो जी सेवन का मेंबर है, याद रखिएगा। भारत जी सेवन का सदस्य नहीं है। तो जी सेवन में कौन कौन देश मेंबर हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका। जापान एकमात्र एशियाई देश जो जी सेवन का मेंबर है। भारत सदस्य नहीं है, लेकिन फिर भी आमंत्रित किया गया भारत के प्रधानमंत्री को। देखिए, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर नालंदा के प्राचीन खंडहर स्थल के निकट एक अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया? छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिहार में। तो प्रधानमंत्री ने 19 जून को बिहार के राजगीर में नालंदा के प्राचीन खंडहर स्थल के निकट अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। एक प्रश्न है लोकसभा चुनाव से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी लोकसभा सीट वाराणसी से कांग्रेस सपा गठबंधन के किस प्रत्याशी को हराया था? देखिए, राहुल गांधी तो वायनाड से जीत गए। किशोरी लाल शर्मा ने हराया अमेठी सीट से स्मृति ईरानी को, तो ये भी इसका आंसर नहीं है। प्रियंका गांधी ने तो चुनाव लड़ा ही नहीं किसी भी लोकसभा सीट से, लड़ती तो जीत जाती किसी न किसी सीट से। इसका उत्तर है अजय राय। ठीक है, अजय राय को हराया था वाराणसी से। कांग्रेस सपा गठबंधन के थे प्रत्याशी, कांग्रेस के थे मेनली।
तो यूपी की वाराणसी लोकसभा सीट पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जीत हासिल की चार जून को, और वोटों की गिनती में नरेंद्र मोदी ने एक लाख बावन हज़ार पाँच सौ तेरह वोटों से कांग्रेस सपा गठबंधन के अजय राय को हराया। तो ये भी एक प्रश्न हो सकता है, प्रश्न पूछने का तरीका एग्जाम्स में। ठीक है, सात चरणों में मतदान हुआ था लोकसभा का, रिजल्ट चार जून को आया था, एनडीए की सरकार बनी। तो दस प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।